Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। मिसलेनियस current affairs के रिवीजन का ये हमारा दसवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम जून महीने के मिसलेनियस current affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article MB tag के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि अभी हाल ही में आईआईटी रोपड़ ने अपने प्रकार का पहला आईओटी डिवाइस डेवलप किया है, जिसे नाम दिया गया है एमबी टैग। खास बात यह है कि काफी सस्ता है, प्रोडक्शन कॉस्ट महज चार सौ रुपए है। ये अपने प्रकार का पहला इंटरनेट ऑफ थिंग्स डिवाइस है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स का मतलब क्या है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स में जो वेरियस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होती हैं वो दो चीजों का इस्तेमाल करती हैं, पहला सेंसर और दूसरा इंटरनेट। इन दोनों का इस्तेमाल करके वो डेटा को शेयर करते हैं एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में। लाइक आपके पास अगर आईओटी इनेबल्ड फैन है, लाइट है, और आपके पास एक ऑडियो डिवाइस है जो इस फैन और लाइट से जुड़ी हुई है, इंटरनेट का कनेक्शन तीनों में है, आप आवाज देंगे और कहेंगे कि फैन और लाइट स्विच ऑफ, तो ये सब स्विच ऑफ हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे, ऑन हो जाएंगे। इनमें सेंसर्स लगे होते हैं जो आइडेंटिफाई कर लेते हैं। कई बार तो आपकी प्रेजेंस मात्र से भी ऐसा हो सकता है। इसे ही कहा जाता है आईओटी। अब ये किस लिए है, ये डिवाइस किस लिए है? देखिए, कुछ चीजें हैं जिन्हें हमें कोल्ड टेम्परेचर में ट्रांसपोर्ट करना होता है, like vaccines, blood, body organs, perishable products जैसे कि फूड और डेयरी प्रोडक्ट्स। अगर जिन कंटेनर्स में इन्हें ले जाया जा रहा है उनका टेम्परेचर अच्छे से मेंटेन ना किया जाए तो ये खराब हो जाते हैं। कई बार तो ये खराब हो जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता, या फिर ये खराब हो रहे होते हैं, टेम्परेचर इंबैलेंस हो गया, हमें जानकारी नहीं मिलती, हम उसे कैरी कर रहे हैं। ये एमबी टैग हमारी इसी में मदद कर देगा। उन कंटेनर्स में ये यूएसबी डिवाइस जैसा है, देखिए आप इमेज में भी देख पा रहे हैं, इसे उस कंटेनर में आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके बाद अगर उसके टेम्परेचर में कहीं कोई वेरिएशन आया तो ये अलर्ट दे देगा कि टेम्परेचर नीचे जा रहा है या ऊपर जा रहा है। इससे हमें जानकारी मिल जाएगी, हम वापस से जाकर तुरंत ही उसके टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं। या अगर हम टेम्परेचर को मेंटेन नहीं भी कर पाए तो हमें यह तो पता चल जाएगा ना कि हाँ टेम्परेचर वेरिएशन आ गया था और ये चीज अब खराब हो चुकी होगी, अब हम इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये यूएसबी डिवाइस माइनस फोर्टी से लेके प्लस एटी डिग्री तक के टेम्परेचर को डिटेक्ट कर सकता है किसी भी टाइम जोन में। एक बार अगर आप इस डिवाइस को चार्ज कर दें तो ये नब्बे दिनों तक काम कर सकता है। इसे डेवलप किया गया है Awadh agriculture and water technology development hub के द्वारा, और इसका जो एक स्टार्टअप है स्क्रैच नेस्ट, उन्होंने इस डिवाइस को बनाया है। बढ़िया डिवाइस है ना ये। सिग्निफिकेंस की बात करें तो ये पहला इंडिजीनियस टेम्परेचर डेटा लॉगर है जो कि इंडिया के कोल्ड चेन मैनेजमेंट में बहुत ही फायदेमंद साबित होगा। फर्दर वैक्सीन्स का जो ट्रांसपोर्टेशन है, particularly COVID nineteen vaccine, further organ और ब्लड ट्रांसपोर्टेशन, उसमें भी इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है। अवध की अगर हम बात करें तो एक रिसर्च सेंटर है आईआईटी रोपड़ में, इसे department of science and tech और SERB science and engineering research board के द्वारा मिलकर सपोर्ट किया जाता है। ये एक्सटेंसिव रिसर्च करते हैं एग्रीकल्चर और वाटर के फील्ड में। हमारा next article NTD neglected tropical disease के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि अभी सेवेंटी फोर्थ वर्ल्ड हेल्थ असेंबली हुई थी, जहां पे यूएई ने एक प्रपोजल रखा। उन्होंने कहा गया कि हम जनवरी 30 को world neglected tropical disease day declare कर देते हैं। तो बोले बहुत अच्छी बात है, कर देते हैं, लेकिन इसी दिन को क्यों करते हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है। तो इसका जवाब ये है कि फॉर द फर्स्ट टाइम 30 जनवरी 2012 को लंदन डिक्लेरेशन साइन किया गया था निग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिसीज के ऊपर, निग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिसीज के ऊपर, तो उसी दिन को चुना गया। 2020 में पहली बार इनफॉर्मल वे में इस दिन को सेलिब्रेट किया गया था। अब देखिए, ये जो निग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिसीज होती हैं, ये ग्रुप ऑफ इन्फेक्शंस हैं जिन्हें अक्सर हम नजरअंदाज करते हैं। जो ट्रॉपिकल रीजन है पूरी दुनिया का, Africa, Asia, Americas, particularly Latin America और साउथ अमेरिका, वहां पे जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज हैं वो इसका शिकार होती हैं, जिनके पास साफ पानी नहीं है या ह्यूमन वेस्ट का सेफ डिस्पोजल का मैकेनिज्म नहीं है। इनके साथ दिक्कत है, देखिए ये वैरायटी ऑफ पैथोजन से फैलते हैं, like virus, bacteria, protozoa, parasitic worms, ये सब तो इसको फैलाते हैं। दिक्कत ये है कि इन्हें निग्लेक्ट किया जाता है, इन पर ज्यादा रिसर्च नहीं होती, इनके ट्रीटमेंट के लिए ज्यादा प्रयास नहीं किए जाते, जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस, एचआईवी एड्स या मलेरिया के लिए किए जाते हैं। कुछ एनटीडीज के मैं आपको नाम बताऊं, कुछ के आपने नाम सुने होंगे, कुछ के हो सकता है आपने सुने भी ना हो, जैसे कि snake bite, envenomation, scabies, yaws, trachoma, leishmaniasis, Chagas disease. ये बीमारियां हैं जो एनटीडी में आती हैं। एनटीडी दुनिया में एक बिलियन से ज्यादा लोगों को प्रभावित करता है। हालांकि ये प्रिवेंटेबल और ट्रीटेबल डिसीज होती हैं, लेकिन ध्यान कम दिया जाता है। That's the truth. WHO ने दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस से 2030 के लिए तीन स्ट्रेटेजिक शिफ्ट की बात की है। हमें तीन दिशाओं में बदलाव करने होंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम प्रोसेस और इंपैक्ट दोनों को मेजर करें, हमने क्या किया, क्या फायदा मिला। दूसरा, हमें डिसीज स्पेसिफिक प्लानिंग करनी होगी, इस बीमारी के लिए अब हम फोकस करके उस पर काम कर लें, इसके लिए सभी सेक्टर्स को मिलकर काम करना होगा। तीसरा, हमें एक्सटर्नली ड्रिवन एजेंडाज पे काम करना होगा। मतलब यह है कि एक कंट्री को हमने एक डिसीज दे दी, बोला कि आप इस पे वर्क करिए। डिसीज दे दी मतलब ये नहीं कि उसको बीमार कर दिया, ठीक है। डिसीज दे दी का मतलब कि आप देखो इसको, इस पे रिसर्च करो, जो भी मेडिसिन वगैरह हैं डेवलप करो और उसे आप खुद ही फंड करो। मतलब कंट्री ओन्ड और कंट्री फाइनेंस्ड इनिशिएटिव्स हमें लेने होंगे। ये बात हो गई। नेक्स्ट आर्टिकल एक्सरे सेतु सर्विस के बारे में है। देखिए, कोविड नाइनटीन काफी तेजी से स्प्रेड हुआ, थोड़ा बहुत अभी कंट्रोल में आया है, बट नॉट कंप्लीटली एग्जैक्टली।
जब आप आरटीपीसीआर टेस्ट करवाने जाते हैं तो बड़ी दिक्कत हो जाती है, कई बार तो रिपोर्ट आती ही नहीं है, तीन दिन बाद रिपोर्ट आनी होती है। जेन्युइनली स्पीकिंग कि मैंने अपना आरटीपीसीआर टेस्ट करवाया था, उसकी ही रिपोर्ट मुझे नहीं मिली, मुझे दोबारा करवाना पड़ गया। अब ऐसा बहुत बार होता है। तो एक और मैकेनिज्म लाया गया है, क्योंकि अगर आपको कोविड की प्रॉब्लम है तो जो चेस्ट है, लंग्स जो हैं वो प्रभावित होती हैं, तो लंग्स के एक्सरे के माध्यम से भी आइडेंटिफाई किया जा सकता है कि कहीं आपको कोविड तो नहीं। लेकिन डॉक्टर्स एक्सरे के माध्यम से महज इसके सिम्टम्स समझ नहीं पाते, तो डॉक्टर्स के हेल्प करने के लिए एक्सरे सेतु सर्विस अभी स्टार्ट की गई है। इसमें एआई का यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया जाएगा, जो इस एक्सरे को स्टडी कर लेगा और डॉक्टर्स को वो सिम्टम्स बताएगा जिसके जरिए वो पता कर सकते हैं कि जो पेशेंट है उसमें कोविड नाइनटीन का इंफेक्शन हो सकता है या नहीं। कैसे होगा समझिए, इसमें मैं आपको इसका मैकेनिज्म बता देता हूं। बिफोर that इसे डेवलप किसने किया है? Art park, AI and robotics technology park, जिसमें कोलैबोरेशन था Bengaluru based health tech startup निरामनी निर्मयी का और Indian Institute of Science IISc का। एक्सरे सेतु वर्क कैसे करता है? एक एक्सरे निकाला आपने किसी पेशेंट का, डॉक्टर के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूं, आप उसकी एक फोटो क्लिक करिए और उस एक्सरे पिक को आप एक व्हाट्सएप नंबर पर भेज दीजिए। वो नंबर दिया गया है, वो नंबर यही है eight zero four six one six three eight three eight. ये एक्चुअली में एक्सरे सेतु सर्विस का व्हाट्सएप नंबर है। जैसे ये फोटो उस एक्सरे पर, मतलब उस व्हाट्सएप नंबर पर जाएगी, वो उस फोटो को कैप्चर करेगा और एक्सरे सेतु एआई सर्विस को दे देगा। वो उस एक्सरे को विद इन मिनट्स एनालाइज करेगा अपने स्पेशलाइज्ड मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग एल्गोरिदम्स के माध्यम से, और लंग्स में उन यूनिक कोविड फीचर्स को डिटेक्ट करने की कोशिश करेगा जिससे यह संभावना क्रिएट हो सकती है कि पेशेंट में कोविड के इंफेक्शन हो। एनालाइज करने के बाद वो पूरी रिपोर्ट, सिम्टम्स जो कोविड की हो सकती है, न्यूमोनिया की हो सकती है, उनको मार्क कर देगा। वो ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएंगे मशीन लर्निंग के माध्यम से, और उसके बाद डॉक्टर को वो रिपोर्ट फाइल के फॉर्म में वापस से मिल जाएगी। उसके बाद उसी जिस नंबर से डॉक्टर ने उसे भेजा है, उसके बाद वो उसे रीड कर सकते हैं, देख सकते हैं, समझ सकते हैं क्या निकल के आया। अगर खराब फोटो भी है, मतलब लो क्वालिटी पिक्चर भी है, उसे भी वो एनालाइज कर सकता है। तो है ना मजेदार। अगर ऐसी कोई नई टेक्नोलॉजी आ रही है मेडिकल के फील्ड में तो आपको जानना चाहिए, बिकॉज यूपीएससी एप्लीकेशन बेस्ड जो भी टेक्नोलॉजी है उस पर प्रश्न पूछती है। आर्ट पार्क की बात करें तो ये एक नॉट फॉर प्रॉफिट फाउंडेशन है। बेंगलुरु बेस्ड आईआईएससी के द्वारा इसे स्टैब्लिश किया गया था under department of science and tech. इसका सपोर्ट मिला था उन्हें। पर्पस वही था कि इंडिया में टेक इनोवेशन मिशन को या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फील्ड में या रोबोटिक्स के फील्ड में प्रमोट करना है। ऐसे इनोवेशंस लेकर आने हैं जो सोशल सेक्टर में पावरफुल हों, health care, education, mobility, infra, agriculture, retail, cyber security. तो ये कर भी रहे हैं। आर्टिकल रेड टूरिज्म के बारे में है।
चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी अपनी हंड्रेड एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रही है। उन्होंने ये बताया कि रेड टूरिज्म की जो पॉपुलैरिटी है वो काफी हाई है। 2004 में चाइना ने रेड टूरिज्म स्टार्ट किया था, जहां पे वो ऐसे प्लेसेस को लिंक करते हैं या उनमें टूरिज्म को बढ़ावा देते हैं जो कम्युनिस्ट पार्टी की History से जुड़ा हुआ है। ऐसे लोग जिन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी के जो आइडियल्स थे उनको अचीव करने के लिए सेक्रीफाइस किया, लीडर्स जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया मॉडर्न चाइना को बनाने में, उन प्लेसेस में टूरिज्म को एनहेंस किया जाता है। चाइना की बात है, हमारे काम की बहुत नहीं है, बट इंडिया में जैसे हमारा जो नेशनल मूवमेंट रहा था, अगर हम उस पूरे फील्ड में जो टूरिज्म है उसे इनहेंस करने के लिए और बढ़िया प्रयास करें तो हमें अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। तो एक एनालॉजी आप मिला सकते हैं और मेंस में कहीं कोट कर सकते हैं कि जैसे चाइना में रेड टूरिज्म को बढ़ावा दिया गया, इंडिया में भी जो हमारी नेशनल History है उसके फील्ड में टूरिज्म को बढ़ावा दिया जा सकता है। हमारा लास्ट आर्टिकल फास्टली के बारे में है। 8 जून 2021 को फास्टली, जो कि एक कंपनी है, उनमें कोई प्रॉब्लम आ गई थी। दुनिया भर में कई सारी major websites like Reddit, UK government की वेबसाइट, ट्विच, स्पॉटिफाई, अमेजॉन, ये सब काम करने बंद कर गए। कई सारे बड़े न्यूज सोर्सेस जैसे कि the New York Times, the New York Times, Guardian, CNN, BBC, ये सब भी अनअवेलेबल हो गए। तो एक बड़ा सवाल उभर के आया कि क्या इंटरनेट सर्विसेज इतनी वल्नरेबल हैं कि एक कंपनी में कोई प्रॉब्लम आ जाए तो सब बंद पड़ जाएंगे। अब ये फास्टली है क्या? देखिए, American cloud computing service provider है ये, मतलब एक कंपनी है जो इन सभी एंटिटीज को क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विसेज प्रोवाइड करवाता है। आसान भाषा में बोले तो ये हमारे और इन एंटिटीज के बीच में एक इमीडिएटर का रोल प्ले करता है, उन्हें हमारे नजदीक तक लेकर आता है। अगर आप थोड़ा और इजीली समझना चाहें तो इन कंपनी, इन कंपनीज को कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क प्रोवाइड करवाना, image optimization, video and streaming, cloud security, load balancing services, ये सारी सर्विसेज जो हैं वो ये third party Fastly company provide करवाती है। ये कंटेंट को वेरियस मिरर सर्वर्स के जरिए हर कंट्री के नजदीक रखते हैं ताकि किसी भी सर्विस को जो यूजर्स हैं वो आसानी से एक्सेस कर सकें। तो फास्टली में अगर गड़बड़ आएगी तो उन सभी कंपनी, कंपनीज को प्रॉब्लम होगी जो इसकी सर्विसेज ले रहे हैं। तो एक क्वेश्चन राइज हुआ और एक न्यूज निकल के आई जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया। नेक्स्ट आर्टिकल है वो जीवन वायु के बारे में है। आईआईटी रोपड़ ने भारत का पहला power free CPAP device develop कर लिया है, जिसके लिए आपको बिजली की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसे नाम दिया गया है जीवन वायु। ये सीपीएपी मशीन का एक सब्स्टिट्यूट होगा, अल्टरनेटिव होगा, जो बिना बिजली के भी काम कर सकता है। सीपीएपी ये क्या होता है पहले समझिए। इसका फुल फॉर्म है कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। ये एक ट्रीटमेंट का मेथड है ऐसे पेशेंट्स के लिए जिनको सांस लेने में दिक्कत होती है। देखिए, जब आप सो रहे होते हैं तो बॉडी थोड़ी पैसिव हो जाती है, उस दौरान आपको सांस लेने में ज्यादा समस्या होगी अगर जो सांस की नली है उसमें ब्लॉकेड हो तो। इसे स्लीप एपनिया कहा जाता है।
जो मशीन होती है वो एक माइल्ड एयर प्रेशर क्रिएट करती है, जिससे एयरवेज खुले रहते हैं और आप आसानी से सांस ले सकते हैं जब आप सो रहे हो तब भी, अगर ऐसी कोई दिक्कत है तो। यूजुअली इसका इस्तेमाल इन्फेंट्स में किया जाता है जिनके लंग्स में प्रॉब्लम हो या लंग्स पूरी तरीके से डेवलप ना हो चुके हों। ये ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन के अर्ली स्टेजेस में, जब लोगों को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। इससे अगर इस सीपीएपी का इस्तेमाल किया जाता है तो लंग्स के डैमेज का खतरा भी कम हो जाता है और पेशेंट्स जल्दी रिकवर कर जाते हैं। लेकिन सीपीएपी को इस्तेमाल करने के लिए, इस डिवाइस को इस्तेमाल करने के लिए हमें बिजली की आवश्यकता पड़ती है। कई सारे रूरल एरियाज में जो हॉस्पिटल्स हैं वहां पर बिजली नहीं होती। इन that case CPAP को इस्तेमाल नहीं किया जा पाता। लेकिन अब हमारे पास एक ऐसा सीपीएपी है जो बिना बिजली के भी वर्क कर सकता है। ये जो ऑक्सीजन सिलेंडर्स होते हैं या फिर जो ऑक्सीजन पाइपलाइन होती है हॉस्पिटल्स में, दोनों के साथ ही अटैच किया जा सकता है इस्तेमाल करने के लिए। लीक प्रूफ है, काफी कम पैसे में डेवलप किया गया है और हाई फ्लो ऑक्सीजन का ये डिलीवर करता है। 20 से 60 लीटर पर मिनट का ऑक्सीजन फ्लो ये डेवलप कर सकता है। हमारा next article silver line project के बारे में है। पिछले हफ्ते केरला के कैबिनेट ने ग्रीन लाइट दे दी, अप्रूवल दे दिया सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट के लिए। ये flagship semi high speed railway project है। कुल मिला के इसमें रेल की पटरी बिछाई जाएगी और एक ट्रेन चलेगी, लेकिन ट्रेन सेमी हाई स्पीड की होगी। हाई स्पीड का मतलब तो होता है 300, 350, 400 किलो, किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाए। सेमी हाई स्पीड का मतलब क्या होगा, कम से कम 200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाए तो सेमी हाई स्पीड बोलेंगे ना। ये semi high speed railway project है। ट्रेवल टाइम ये घटा देगा केरला के नदन और सदर्न एंड में। केरला का जो ये नदन हिस्सा है इससे इसके सदर्न पार्ट को जोड़ा जाएगा। पहले जो ट्रेन का रूट था वो इतना सीधा नहीं था, कई सारे कर्व्स होते थे और स्पीड भी अच्छी नहीं होती थी, थोड़ा घुमाकर भी जाता था, इसलिए टाइम ज्यादा लगता था इस पूरे ट्रेवल को कंप्लीट करने के लिए, और स्पीड भी 40 से 45 किलोमीटर पर आवर की ही हो पाती थी। इस पूरी दूरी को तय करने में लगभग 12 घंटों का समय लग जाता था। एक बार ये सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट तैयार हो जाए तो इस दूरी को हम महज 4 घंटे में कंप्लीट कर पाएंगे। ये 529 किलोमीटर का लंबा स्ट्रेच होगा जो 11 जिलों को कवर करेगा 11 स्टेशंस के माध्यम से। ये जो केरला का सदर्न एंड है और स्टेट की जो कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, वो उसके नदर्न एंड से जोड़ दिए जाएंगे। इंप्लीमेंटेशन की जो जिम्मेदारी है वो Kerala rail development corporation limited को दी गई है। जो KRDCL है वो ज्वाइंट वेंचर है केरला गवर्नमेंट का और यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का। इस प्रोजेक्ट की सिग्निफिकेंस यही है कि पूरी दूरी 12 घंटे में तय होती थी, अब ट्रेन की स्पीड 200 किलोमीटर पर आवर होगी तो 4 घंटों से भी कम समय में ये पूरी दूरी तय कर ली जाएगी। इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने का टाइम ड्यूरेशन 2025 तक का है। So that was all about silver line project. Next article June eighteenth के बारे में है। यूएस के प्रेसिडेंट जो बिडेन ने कहा कि वो एक लॉ साइन करने वाले हैं जिसके बाद 19 जून को, जिसे शॉर्ट में जून एटीन्थ कहा जाता है, नेशनल हॉलिडे डिक्लेयर कर दिया जाएगा।
19 जून को ही क्यों? 19 जून 1865 जो मेजर जनरल गॉर्डन ग्रेंजर थे वो टेक्सास में पहुंचते हैं। वहां पे उन्होंने ये अनाउंस किया सिविल वॉर के खत्म होने के बाद कि स्लेवरी पूरी तरीके से अब खत्म हो चुकी है। That was the date 19 जून। उसके बाद से 19 जून को अफ्रीकन अमेरिकन कम्युनिटी के लोग लिबरेशन के तौर पे सेलिब्रेट करते हैं। इसे नेशनली सेलिब्रेट किया जाता रहा है इमेंसिपेशन डे या जून एटीन्थ इंडिपेंडेंस डे के रूप में, बट अब इसे एक नेशनल हॉलिडे के रूप में भी वहां पर एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल जाम्बिया के बारे में है। जाम्बिया न्यूज में आया बिकॉज वहां के जो फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं केनेथ कौंदा, जिन्हें पॉपुलरली केके के नाम से पुकारा जाता था, 97 इयर्स की उम्र पूरी करके इनकी मृत्यु हुई। ये जाम्बिया के पहले प्रेसिडेंट बने, 1964 से 91 तक प्रेसिडेंट रहे। इन्हें अफ्रीका के गांधी के नाम से भी पुकारा जाता है बिकॉज जाम्बिया की आज़ादी की लड़ाई में इन्होंने गांधी जी की तरह ही नॉन वायलेंट मीन्स का इस्तेमाल किया था। खैर ये तो कॉन्टेक्स्ट हो गया, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जाम्बिया। जाम्बिया एक लैंड लॉक कंट्री है। अगर आप उसके पड़ोसी देशों को देखना चाहें तो देखें, उसके पहले आप देखें लोकेशन। यह है अफ्रीका और अफ्रीका में यहां पर है जाम्बिया। जाम्बिया की कैपिटल है लुसाका। आसपास कई सारे पड़ोसी देश हैं, उनके नाम मैं आपको बता देता हूं। Those are Democratic Republic of Congo, Tanzania, Malawi, Mozambique, Zimbabwe, Botswana, Namibia और अंगोला। ये हैं इसके पड़ोसी देश। यहां पर देखें Congo DRC, Tanzania, Malawi, Mozambique, Zimbabwe, Namibia, Angola, ये सभी इसके पड़ोसी देश हैं। कैपिटल लुसाका है और कोमेसा का हेडक्वार्टर भी लुसाका में है, common market for eastern and southern Africa. हमारा next article full ship shock trial के बारे में है, F S S T. US की नेवी ने अभी हाल ही में F S S T conduct किया। उन्होंने एक नया और काफी advance nuclear powered aircraft carrier develop किया है। वो चाहते थे कि अगर इस बैटलशिप के आसपास कोई विस्फोट हो तो इस शिप के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, ये पता करते हैं। देखिए, वर्ल्ड वॉर टू के दौरान कई बार ऐसा होता था कि एक विस्फोट किया गया, एक हमला किया गया किसी वॉरशिप के ऊपर, मिस कर गया टारगेट, वो उस शिप पे तो नहीं लगा लेकिन बगल में गया और विस्फोट हुआ। उस विस्फोट की वजह से कई बार शिप के जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते थे वो काम करना बंद कर देते थे। उस विस्फोट को वो बियर नहीं कर पाता था, जबकि वो उससे डायरेक्टली हिट नहीं होता था। इससे दिक्कत होती थी। यूएस नेवी उसके बाद से ही काम कर रही है कि वो कुछ ऐसे वॉरशिप्स बनाएं जो आसपास के विस्फोट से प्रभावित ना हो, उसके सभी कंपोनेंट्स अच्छे से काम करें, वो शेक ना करे या फिर उसमें किसी और तरीके की दिक्कत ना हो, नियर मिस जो एक्सप्लोजन है उनसे। यहां पर जो ट्रायल किया गया है एफ एस एस टी का, उसमें जो विस्फोट किया गया है उससे इनका ये वॉरशिप हिला भी नहीं, मतलब जो भी उनके ऑब्जेक्टिव्स थे वो उसको अटेन करने में सक्सेसफुल रहे।
एफएसएसटी में एक अंडर वाटर एक्सप्लोजिव लगाकर विस्फोट करवाया गया था ऑपरेशनल शिप के बगल में, ये देखने के लिए कि कोई कंपोनेंट फेलियर तो नहीं हुआ, तो नहीं हुआ। जो एफएसएसटी है ये यही देखते हैं कि शॉक को ये कैसे सर्वाइव कर पाता है, कोई सिस्टम फेलियर तो नहीं हो रहा, और इनका जो रिसर्च था, जो भी उनका टेस्ट था, that was more and less successful. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल टॉयकैथॉन 2021 के बारे में है। हैकाथन और टॉय ये दो शब्दों से मिलकर बना है। हैकाथन का मतलब होता है कि कई सारे लोग इकट्ठा होते हैं, कुछ आइडियाज शेयर किए जाते हैं या फिर कुछ इनोवेटिव जो भी टेक्निक्स हैं उनको शेयर किया जाता है। तो यहां पर बात खिलौनों की होगी इस हैकाथन में, ये तो क्लियर हो गया। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इस टॉयकैथन में लोगों से अर्ज किया कि आप वोकल फॉर लोकल टॉयज के लिए जाइए, मतलब आप लोकल टॉयज को ज़्यादा इस्तेमाल करिए। ये ज्वाइंट इनिशिएटिव है ministry of education, women and child development ministry, ministry of micro small and medium enterprises, textile ministry, ministry of information and broadcasting और all India council for technical education. ये सभी लोग मिलकर इस इनिशिएटिव को चला रहे हैं। 5 जनवरी को इसे लॉन्च किया गया था ताकि हम इनोवेटिव टॉयज और गेम्स के जो आइडियाज हैं उनको लोगों से अवेल कर सकें, सोर्स कर सकें। फोकस ये है कि हम इनोवेटिव खिलौने बनाएं, कुछ ऐसे खिलौने जो इंडियन वैल्यू सिस्टम को प्रीच करते हों, बच्चों में पॉजिटिव और अच्छी वैल्यूज इनकलकेट करें। लाइक एक ऐसा खिलौना हो सकता है जिसमें एक गुरु खड़े हों, उसके प्लेटफॉर्म पर एक छोटा सा बच्चा हो, जो बच्चे हैं वो उसमें चाबी भर दें और उसके बाद ये जो बच्चा है ये झुककर गुरु के पैर छुए, वो ऐसा बार बार करे। It can be kind of toy, लेकिन इससे बच्चों को ये समझ में आ जाएगा कि अच्छा जो गुरु हैं या माता पिता हैं, एल्डर्स हैं, उनके पैर छूने हैं। तो ये इंडियन वैल्यू सिस्टम खिलौनों के माध्यम से इनकलकेट किया जा सकता है। उद्देश्य ये है कि हम बच्चों में एक वैल्यू सिस्टम इनकलकेट करने के साथ साथ इंडिया को टॉयज की फील्ड में एक मैन्युफैक्चरिंग हब बनाएंगे। फीचर्स ये हैं कि हमें इंडियन कल्चर, इथोज, लोकल जो फोकलोर हैं, हीरोज हैं, इंडियन वैल्यू सिस्टम है, उससे संबंधित खिलौने बनाएंगे। 9 थीम्स हो सकती हैं जिसका चैलेंज यहाँ पर दिया गया था कि आप आइडियाज दीजिए। Participant, student, teacher, startup, expert सभी हो सकते थे और 50 लाख प्राइस की भी बात की गई थी अगर कोई पार्टिसिपेंट अच्छे आइडिया लेकर आता है तो। सिग्निफिकेंस की बात यह है कि खिलौनों का बहुत अच्छा रोल होता है बच्चों के जीवन में, बिकॉज वो बचपन में उससे काफ़ी ज़्यादा लगाव रखते हैं और वो उनसे अच्छी तरीके से सीख भी सकते हैं। अगर इंडिया अच्छे खिलौने बनाता है और उसका कंजम्पशन इंडिया में होता है तो इंडिया एक अच्छी टॉय इकॉनमी बन सकता है, जिसे आप टॉय इकॉनमी बोल सकते हैं। तो ये सारी बातें इस आर्टिकल के बारे में। हमारा पहला article India smart cities award 2020 के बारे में है। हाल ही में union ministry of housing and urban affairs ने इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड 2020 रिलीज किया। इसकी लिस्ट आई है। तो ISAC 2020 इस अवार्ड को दिया जाता है ministry of housing and urban affairs के द्वारा। इस अवार्ड को अनाउंस किया गया सिक्स्थ एनिवर्सरी पर, जो स्मार्ट सिटीज मिशन, अमृत और PMAYU का है। AMRUT stands for Atal mission for urban rejuvenation and urban transformation और प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन।
सिक्स्थ एनिवर्सरी है बिकॉज 2015 में ये इनिशिएटिव आया था, तो 2021 में 6 साल हो गए। पैरामीटर्स क्या हैं? रैंकिंग को अनाउंस करते वक्त कई सारे पैरामीटर्स पर इवैल्यूएशन किया जाता है, लाइक सोशल एस्पेक्ट में क्या सुधार हुआ है, सिटी का Governance कितना बेहतर हुआ है, culture, urban environment, sanitation, economy, environment की बिल्डिंग कैसे चल रही है, वाटर और अर्बन मोबिलिटी में क्या सुधार है, इन सभी बेसिस पर। 2020 was the year of pandemic, Covid nineteen face किया हमने। दो नए पैरामीटर्स इसी आधार पर ऐड किए गए। चूंकि बिजनेसेस काफ़ी अफेक्ट हुए हैं कोविड की वजह से, तो क्या कोई integrated command and control centre है जो बिजनेस मॉडल को और बेहतर करता हो? कोविड नाइन्टीन का मैनेजमेंट कितना अच्छा किया गया, इन दोनों पैरामीटर्स को भी इवैल्यूएशन में लिया गया सिटीज़ को रैंक करते वक्त। उत्तर प्रदेश को सभी राज्यों में टॉप पर रखा गया है अगर हम राज्यों की बात करें तो। उसके बाद नंबर मध्य प्रदेश और तमिलनाडु का आता है। इंदौर जो कि मध्य प्रदेश में है और सूरत यानी कि गुजरात, इन दोनों को ज्वाइंटली ओवरऑल डेवलपमेंट में टॉप पे रखा गया। अहमदाबाद को स्मार्ट सिटीज़ लीडरशिप अवार्ड दिया गया, जबकि चंडीगढ़ जो है वो यूनियन टेरिटरीज में सबसे टॉप पे रहा। इंदौर को इनोवेटिव आइडिया अवार्ड भी दिया गया। तो इस तरीके से कैटेगराइजेशन किया गया। अगर बात करते हैं स्मार्ट सिटीज़ मिशन की, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसे 2015 में लॉन्च किया था। जो सिटीज़ के सभी फंक्शंस हैं उनको इंटीग्रेट करने का ऑब्जेक्टिव था। फर्दर जो भी स्केर्स रिसोर्सेस हैं हमारे पास, रिसोर्सेस कम हैं, अगर हम उन्हें इफिशिएंटली इस्तेमाल करते हैं तो आउटकम अच्छा आएगा। इससे लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करना, यही ऑब्जेक्टिव था इस मिशन का। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इसमें चार प्रकार के इंफ्रा को बिल्ड करने की बात की गई, सोशल, फिजिकल, इंस्टीट्यूशनल और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर। इस इंस्टीट्यूशनल इंफ्रा वाले पॉइंट में Governance को भी बेहतर करने की बात की गई है। हमारा next article national statistics day के बारे में है। हर साल 29 जून को नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे सेलिब्रेट किया जाता है बिकॉज ये बर्थ एनिवर्सरी होती है प्रोफेसर प्रशांत चंद्र महालनोबिस जी की, जिन्होंने बहुत इनवैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन दिया है इंडिया के नेशनल स्टैटिस्टिकल सिस्टम में। ऑब्जेक्टिव ये होता है इस डे को सेलिब्रेट करने का कि लोगों को हम बताएं कि हमारे आम जीवन में कितना महत्वपूर्ण रोल होता है स्टैटिस्टिक्स का। फर्दर गवर्नमेंट की पॉलिसीज को फ्रेम करने के लिए बैकग्राउंड में जो डेटा रिक्वायर्ड होता है वो हम स्टैटिस्टिक्स की मदद से ही तैयार करते हैं, उसके बिना बहुत दिक्कत हो जाएगी। यूजुअली हम अवेयर नहीं होते, हम इसकी इंपॉर्टेंस को नोटिस नहीं करते। पीसी महालनोबिस जी के बारे में बात करें तो इन्हें इंडियन स्टैटिस्टिकल सिस्टम का चीफ आर्किटेक्ट माना जाता है। इन्होंने इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट को 1931 में कोलकाता में स्टैब्लिश किया था। इन्होंने एक जर्नल भी स्टार्ट किया था सांख्य नाम से। ये कार्ल पियर्सन के बायोमेट्रिका की तर्ज पर ही लॉन्च किया गया था। 1959 में इसे यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट को ऑटोनॉमस बॉडी डिक्लेयर कर दिया गया ministry of statistics and programme implementation के तहत। इन्होंने सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन यानी कि सीएसओ, नेशनल सैंपल सर्वे यानी कि एनएसएस और एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज यानी कि एएसआई के एस्टेब्लिशमेंट में भी की रोल प्ले किया। इन्होंने तीन की कॉन्सेप्ट स्टार्ट किए थे सैंपल सर्वे करने के लिए, pilot survey, optimum survey design और inter penetrating network of sub sample technique, जो कि स्टैटिस्टिक्स की कुछ मेथडोलॉजीज हैं। इन्होंने अपना एक महालनोबिस मॉडल तैयार किया था जिसको सेकंड फाइव ईयर प्लान में इंप्लीमेंट किया गया ताकि इंडिया को हम रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन की ओर लेकर जा सकें। इसे पॉपुलरली नेहरू महालनोबिस मॉडल के नाम से पुकारा जाता है। तो आप इस बारे में सारी जानकारी समझ गए।
वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने एक नया तरीका निकाला है ब्लड टेस्ट करने का, जिसको कहते हैं ड्राइड ब्लड स्पॉट टेस्टिंग, जो किया जाता है डोपिंग के लिए। अब डोपिंग क्या होता है? जनरली परफॉर्मेंस को एनहांस करने के लिए एथलीट्स कुछ अलग-अलग तरीके की दवाइयाँ लेते हैं, जिनको हम स्टेरॉइड्स भी कह सकते हैं, ड्रग्स भी कह सकते हैं। जनरली क्या होता है, उनके यूरिन को टेस्ट किया जाएगा या फिर ब्लड को कलेक्ट करके ब्लड का सैंपल लेके उसको टेस्ट किया जाएगा। लेकिन ये जो मेथड्स हैं इनवेसिव हैं, इनमें छेड़खानी करी जा सकती है। ये जो आपका डीबीएस मेथड है, इसमें खून जो है उसको एक स्क्रीन पे ले लिया जाएगा और उसके बाद उसके ऊपर रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ केमिकल्स जो भी डाले जाते हैं वो डाले जाएंगे और बायोलॉजिकल मटेरियल जो है जिसकी ज़रूरत है टेस्ट के लिए उसको निकाल लिया जाएगा। हमें प्रोसेस का नाम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन कंपैरिजन टू प्रोसेस। याद रखें, dried blood spot Tokyo Olympics के लिए ये तरीका निकाला गया है, वाडा ने ये चीज़ करी है। अब डोपिंग क्या होती है इसके बारे में जान ले तो कोई भी बैंड सब्सटेंस है जो परफॉर्मेंस को एनहांस कर सकता है उसका आप उपयोग करते हैं कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स के दौरान, तो वो डोपिंग कहलाती है। एथलेटिक परफॉर्मेंस आपकी इंप्रूव तो हो जाएगी, लेकिन उसके साथ में बहुत सारे हार्मफुल साइड इफेक्ट्स हैं, जैसे आपका जो जीवन है वो छोटा हो जाएगा, दिल का धड़कना जो है उसका जो रिदम होता है वो इरेगुलर हो जाएगा, ब्लड प्रेशर का ऊपर नीचे होना, हार्ट अटैक की संभावना है और आप एकदम से मर भी सकते हैं। सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है उससे के साथ भी गड़बड़ी हो सकती है, एग्रेसिव बिहेवियर हो सकता है, डिजीनेस, चक्कर आना, इंसोम्निया, नींद ना आना, ये सारी चीज़ें। सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, नाक से खून आना। साथ में हार्मोनल इश्यूज जैसे इनफर्टिलिटी भी हो सकती है और भी दुनिया भर की तमाम परेशानियां होती हैं कैंसर से संबंधित। और ज़रा सा वाडा के बारे में समझ लेते हैं तो ये एक इंटरनेशनल इंडिपेंडेंट एजेंसी है जिसमें इक्वल फंड मिलता है स्पोर्ट्स मूवमेंट और गवर्नमेंट्स के द्वारा जो वर्ल्ड की हैं तमाम। 1999 में इसको एस्टैब्लिश किया गया था लोसेन डिक्लेरेशन स्विट्जरलैंड में। अब इसकी कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, scientific research, education, anti doping capacities को डेवलप करने के ऊपर काम करता है और साथ में जो भी डोपिंग से संबंधित एंटी डोपिंग कोड्स जो हैं उन सबको बनाना, ये तमाम चीज़ें ये करता है।
अब एक और खबर आई है जिसमें अर्थ का जो एक्सिस है उसके शिफ्ट होने की रफ्तार बढ़ गई है। ऐसा कहा जा रहा है कि जो क्लाइमेट चेंज है उसकी वजह से अर्थ की जो एक्सिस है उसकी शिफ्ट होने की रफ्तार बढ़ गई। ये जो 23.5 डिग्री की जो एक लाइन है जो यहाँ पर लाई करती है, यहाँ पर देखिए ये जो टिल्ट है 23.5 डिग्री का, यहाँ पर हमारा अर्थ का एक्सिस होता है और इसी को यहाँ पर जहाँ मीट करेगा और नीचे जहाँ मीट करेगा उस हिसाब से आप नॉर्थ और साउथ पोल फिक्स कर लेते हैं। और ये नॉर्थ और साउथ पोल जो है ये फिक्स नहीं रहेंगे, ये मूव करते रहेंगे विद द एक्सिस। 1995 से 2020 तक में जो स्पीड है एक्सिस शिफ्ट होने की वो 17 टाइम्स बढ़ गई है इन कंपैरिजन टू 1981 से 1995। अब इसका कारण क्या बताया जा रहा है कि जो मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स है ये एक इंपॉर्टेंट कारण है। इसके अलावा क्लाइमेट चेंज के और भी कारण है, जैसे ग्राउंड वाटर का कंजम्पशन हो रहा है इरिगेशन के लिए। अंधाधुंध आप ग्राउंड वाटर को बाहर एक्टिविटीज मतलब इंसानी एक्टिविटीज के लिए और इरिगेशन के लिए, ये एक इंपॉर्टेंट रीजन है। और ग्लेशियर मेल्टिंग तो है ही है। इससे सीधा हम पे फर्क नहीं पड़ने वाला, कोई एक बड़ा पैल्पेबल इफेक्ट हम पे नहीं पड़ने वाला। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है जो दिन है, दिन की मियाद जो है, जो टाइम ऑफ डे है या लेंथ ऑफ डे है, वो कुछ मिली सेकेंड्स तब्दीली आ सकती है उसमें। दूसरा है, पंजाब ने अभी एक डिस्ट्रिक्ट क्रिएट कर दिया है मलेरकोटला करके। अब इससे हमें समझने की ज़रूरत है कि डिस्ट्रिक्ट को बनाने के लिए क्या प्रोसीजर होता है। नया डिस्ट्रिक्ट बनाने का तरीका है या तो आप एग्जीक्यूटिव ऑर्डर लाएं या फिर स्टेट असेंबली के द्वारा यह किया जा सकता है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि नाम बदलना है आपको डिस्ट्रिक्ट का, रेलवे स्टेशन का, उस स्थिति में आपको एनओसी, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा कुछ मिनिस्ट्रीज से, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस हो गई, या फिर कुछ एजेंसीज जैसे कि इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी या फिर डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट, इन सबसे आपको एनओसी लेना पड़ेगा। इसके बाद एक और खबर है कि जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको एम्पावर कर दिया है कि वो सिटीजनशिप दे सकते हैं। जो सिटीजनशिप एक्ट 1955 है ये एम्पावर करता है नॉन मुस्लिम्स को जो कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश या पाकिस्तान से आए हैं और जो 13 डिस्ट्रिक्ट्स में रह रहे हैं 5 स्टेट्स की। अब 5 स्टेट्स कौन-कौन से? गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हरियाणा, पंजाब। ये अप्लाई कर सकते हैं इंडियन सिटीजनशिप के लिए। अब नॉन मुस्लिम में कौन-कौन आएंगे? हिंदूज, सिख, जैन, पारसी, क्रिश्चियन और बुद्धिस्ट। ये ऐसे लोग हैं जो कि इंडिया आए थे पासपोर्ट या वीजा लेके, लेकिन उसकी मियाद खत्म हो गई। ये कहाँ से आए थे? पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और के इलाकों से आए थे। और ये अप्लाई करेंगे सिटीजनशिप के लिए। जो आपका सिटीजनशिप एक्ट 1955 है उसके सेक्शन 5 जो बात करता है रजिस्ट्रेशन के बेसिस पे, सेक्शन 6 जो बात करता है नेचुरलाइजेशन के बेसिस पे, ये अप्लाई करेंगे। सिटीजनशिप जो है वो सेंट्रल सब्जेक्ट है और इसके ऊपर जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है वो पीरियोडिक डेलीगेशंस करती रहती है, पावर स्टेट्स को ये देती रहती है कि आप सिटीजनशिप दे सकते हैं, और वो करने के लिए ये गैजेट नोटिफिकेशंस निकालते हैं under section 16 of the citizenship act 1955।
अब किस किस तरीके से सिटीजनशिप मिलती है आपको, ये एक्ट में दिया है बर्थ के द्वारा सेक्शन 3 में है, डिसेंट के द्वारा, फिर रजिस्ट्रेशन कर लें आप सेक्शन 5 और नेचुरलाइजेशन सेक्शन 6। इस तरीके से आपको सिटीजनशिप मिल सकती है। और आप सिटीजनशिप कैसे लूज कर सकते हैं ये भी दिया गया है। रेनंसिएशन आप खुद छोड़ दें, जो अवधि है टर्मिनेट हो जाए, या फिर डेप्रिवेशन आपसे ले ली जाए। तो ये तीन तरीके हैं जिससे आप सिटीजनशिप छोड़ सकते हैं या फिर इंडिया आपसे सिटीजनशिप ले सकता है। ये जो नोटिफिकेशन है ये कहीं से भी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट CAA 2020 जो है उससे संबंधित नहीं है। अभी CAA को असर में आना बाकी है, it's not yet in effect. एक और खबर है, इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस देने की बात करी जा रही है एग्जीबिशन और कन्वेंशन सेंटर्स को। अभी इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस किनको दिया जाएगा? ऐसे जगहों को, ऐसे एग्जीबिशन या कन्वेंशन सेंटर्स को दिया जाएगा जिनके पास जो फ्लोर एरिया है वो लगभग 1 लाख स्क्वायर मीटर का होना चाहिए। इससे इनको फायदा क्या मिलेगा? ये फॉरेन फंडिंग्स ले पाएंगे, एक्सटर्नल बोरोइंग्स कर पाएंगे, क्रेडिट जो इनको मिलेगा वो कॉम्पिटिटिव रेट्स में मिल जाएगा। और एक और बात आपको याद रखनी है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर टैग है इसका मतलब ये नहीं है कि टैक्स ब्रेक्स आपको मिलेंगे। बनी ग्रासलैंड के बारे में बात करें तो जो बनी ग्रासलैंड रिजर्व है यहाँ पर एक ट्राइब रहती है जिसको आप मालधारी ट्राइब कहते हैं। ये हर्ट्समैन होते हैं और ये जहाँ रहते हैं इनके घरों को, इनकी सेटलमेंट को नेस कहा जाता है, इनकी सेटलमेंट को। और इनका जो पेशा है बफेलो का जो मिल्क है उसको बेचते हैं और ये अपना जीवन यापन करते हैं। ये जो बनी ग्रासलैंड है ये किस तरीके से बना है? टेक्टोनिक एक्टिविटीज से बना है। और उसके बाद ये जो सॉइल है ये रिसीव की इन्होंने रिवर से, जो कि भुज के थ्रू मेनलैंड से फ्लो होती है उस तरफ से। अब सॉइल जो है वो काफ़ी रिच है, जिसकी वजह से अलग अलग प्रकार के जो ग्रासेस हैं ये बनी ग्रासलैंड में उगाए जाते हैं। कच्छ डिस्ट्रिक्ट गुजरात में। सिक बिल्डिंग सिंड्रोम के बारे में चर्चा कर लेते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि आप जब फ्लैट वगैरह किराए पे लेने जाते हैं या रूम किराए पे लेने जाते हैं तो कुछ ऐसे रूम आपको मिलेंगे जिनमें ना खिड़की है ना दरवाज़ा है, मतलब दरवाज़ा तो होगा खिड़की वगैरह नहीं होती, प्रॉपर वेंटिलेशन की सुविधा नहीं होती है। और इसी के ऊपर बात करी जाती है कि आप थोड़ी देर उस बिल्डिंग में रह लेंगे, उस जगह में रहेंगे तो आपकी तबीयत खराब होने लगेगी। जो ऑक्यूपेंट है उसको एक्यूट हेल्थ और कंफर्ट इफेक्ट्स समझ में आएंगे, उसकी जो हालत है वो खराब हो जाएगी और उसकी कोई खासा वजह उसको नहीं समझ में आएगी। ये बात इसीलिए उठी है क्योंकि कोविड के समय में अगर आपको स्प्रेड रोकना है उसके लिए प्रॉपर वेंटिलेशन की ज़रूरत पड़ती है। जो भी एरोसॉल्स वगैरह होते हैं वो लगभग 10 मीटर की ऊंचाई तक ऊपर आ सकते हैं। इससे हमें ये समझ में आ रहा है कि आप जो भी केमिकल्स वगैरह यूज़ करेंगे अगर उनका प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं हो रहा है तो कोविड स्प्रेडिंग और केमिकल्स का भी इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ सकता है। तो बिल्डिंग्स में प्रॉपर वेंटिलेशन की ज़रूरत है, इसी की वजह से सिक बिल्डिंग सिंड्रोम की बात करी गई है। 5 डीप एक्सपीडिशन की बात करें तो यहाँ पर मैंड एक्सपीडिशन करा जाएगा पहली बार, जिसमें वर्ल्ड के 5 जो ओशंस हैं उनके डीपेस्ट पॉइंट तक जाने का काम है। ये कर कौन रहा है? एक एक्सप्लोरर है, प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर, जिसका नाम है विक्टर वेस्कोवो।
ये पांच जो डीपेस्ट पॉइंट्स हैं ओशन के, पांच ओशंस के, वहां पर ये एंटर करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग एरियाज को। आर्कटिक में भी करेंगे, आर्कटिक हो गया, इसके बाद आप देखिए Mariana Trench, Tonga Trench, Indian Ocean में आएंगे जावा ट्रेंच में, उसके अलावा यहाँ पर पोर्टोरिको ट्रेंच अटलांटिक में और साउथ ओशन में साउथ सैंडविच ट्रेंच। एक और खबर है, फाइनल जो एक जनरेशन वाटर एक्शन चैलेंज था उसको कंक्लूड किया है। ये वाटर कंजर्वेशन के ऊपर एक कॉम्पिटिटिव चैलेंज था जिसमें अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग और एक डेनमार्क का इनोवेशन सेंटर ने कंबाइन काम किया था, पार्टनरशिप की थी और इसको रिसेंटली कंक्लूड किया गया है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.